हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत अपराजिता फ्लावर के साथ, और आज है अगस्त की 26 तारीख। और देखिए कितना अच्छा फ्लावरिंग कर रहा है हमारा अपराजिता का प्लांट। और ये एक बेल नुमा प्लांट होता है और इसकी फ्लावरिंग ज़बरदस्त चलती है। इस तरह से देखिए रेनी सीजन में सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग होती है इसमें, विंटर में थोड़े से कम हो जाते हैं। और मैंने देखिए वेस्ट जो बोरी आती है चावल की, उसी में मैंने लगाया हुआ है। एक्चुअली इसके नीचे खाद बन रहा है, ऊपर में मैंने अपराजिता के सीड डाल दिए थे। और एक ये वाला प्लांट है, ये आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है, प्लास्टिक के पॉट में। और इस तरह से सीड बनते हैं तो उनको हटाते रहिए फ्रेंड्स, नहीं तो हमारा जो प्लांट है वो ख़राब होते जाता है। यदि आपको सीड चाहिए तभी आप छोड़ें सीड पॉट को, नहीं तो बिल्कुल हटाते रहिए। और ये इसमें भी देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग चल रही है। इस तरह से एक लकड़ी या कोई भी सहारे के लिए इसमें स्टिक लगा दें तो इसका बेल पूरा कवर कर लेता है और बहुत अच्छे से फिर फ्लावर्स देता है। और ये एक और है, ये देख रहे हैं, ये नर्सरी का जो ग्रो बैग आता है छोटा वाला, उसी में मैंने सीड डाल दिए थे, तो इसमें तीन प्लांट उगाए हैं और इसमें भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चल रही है। और क्रोटोन की कटिंग भी लगी हुई है साथ में उसमें। और एक्चुअली आज की वीडियो अपराजिता के ऊपर तो नहीं है, आज मैं अपने पांच फेवरेट फ्लावरिंग प्लांट के बारे में बात करूंगी जो मुझे बहुत ही पसंद है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो like, share और सब्सक्राइब ज़रूर करिए मेरे चैनल को। तो चलिए, सबसे पहला जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो हिबिस्कस है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, गुड़हल का प्लांट। कौन गार्डनर होगा जिसको हिबिस्कस का प्लांट पसंद नहीं होगा? गार्डनर तो गार्डनर, जो गार्डनिंग नहीं करते उनको भी गुड़हल का फूल बहुत पसंद होता है। और देखिए ये ये सारे हाइब्रिड हैं, आप देख रहे हैं, वो देसी भी दिखाऊंगी। और हाइब्रिड जो गुड़हल होता है वो विंटर के सीज़न में बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। तो इसमें देखिए ये ये देख रहे हैं, ये समर में और रेनी सीजन में फ्लावर फ्लावरिंग तो नहीं किया और अब इसमें ग्रोथ हो रही है बहुत अच्छे से। तो हिबिस्कस एक ऐसा प्लांट है जो बारह महीने फ्लावरिंग करता है, थोड़े कम थोड़े ज़्यादा ऐसे चलते रहता है फ्लावरिंग, लेकिन इसमें कंटिन्यू फ्लावर्स आते रहते हैं। यदि आपको इस तरह से प्लांट पसंद हैं जो कंटिन्यू हमारे गार्डन में फ्लावर्स देते रहें तो हिबिस्कस का प्लांट आप ज़रूर लगाएं। इसके केयर टिप्स के ऊपर मेरे चैनल पर वीडियो है, आप चाहें तो देख सकते हैं। और ये देखिए येलो वाला, कुछ नहीं होता, बस महीने में एक बार आप कंपोस्ट दीजिए, वर्मी कंपोस्ट गुड़ाई करके, और बस कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। चाहे तो नर्सरी से भी ला सकते हैं, साठ से डेढ़ सौ रुपये तक इसके प्लांट मिलते हैं नर्सरी में, एरिया के हिसाब से। देखिए ये डबल पेटल वाला है, ऑरेंज कलर का। इसी में मैंने येलो कलर का लगाया हुआ है कटिंग, और कटिंग उसकी ग्रोथ पकड़ ली है, किसी दिन मैं उसको भी शेयर करूँगी। और ये देखिए मिनिएचर वैरायटी वाला संडे अपडेट के दिन मैं ज़रूर शेयर करूँगी, जो मैंने येलो डबल पेटल का कटिंग लगाया हुआ है उनको। और ये सारे इधर जो हैं वो देसी हिबिस्कस हैं। तो देसी हिबिस्कस लगाएं चाहे हाइब्रिड लगाएं, सभी में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चलती है। और देसी हिबिस्कस में फ्लावर्स समर और रेनी सीजन में बहुत अच्छे से आते हैं और विंटर में इसके फ्लावर थोड़े कम हो जाते हैं। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये सारे देसी हिबिस्कस हैं, बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देने वाला प्लांट होता है, मेरा फेवरेट प्लांट। और सेकंड नंबर पर मैं अपने गुलाब को रखूँगी फ्रेंड्स। गुलाब तो वैसे फर्स्ट नंबर पर होना चाहिए, लेकिन मैं गुड़हल के फ्लावर को ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो सेकंड नंबर में जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो गुलाब है, चाहे देसी हो चाहे इंग्लिश हो, दोनों के फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं। और देख रहे हैं, देख रहे हैं इस तरह से फ्लावर्स दे रहे हैं अभी। और विंटर में इसकी ग्रोथ ज़बरदस्त होती है, जो हाइब्रिड जो इंग्लिश रोज़ होते हैं उनके। और थोड़ा सा केयर करना पड़ता है इंग्लिश रोज़ को, और जो देसी रोज़ होते हैं उनको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती। इनको भी आप महीने में एक बार कंपोस्ट देते रहें तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। ये देसी रोज़ है, देख रहे हैं फ्रेंड्स। और थर्ड नंबर पर जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो पाउडर पफ है, देख रहे हैं ये वाला सबसे खूबसूरत जो फ्लावर्स दिखता है इसका। वैसे तो भगवान जी में मैं नहीं चढ़ाती इसके फ्लावर को, लेकिन इसका जो फ्लावर होता है वो बहुत ही खूबसूरत होता है। तो थर्ड नंबर पर जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो पाउडर पफ है, और ये भी बारह महीने फ्लावर्स देता है। जो भी मैं मेरे जो पांच प्लांट मैं आपको दिखाऊंगी, आपसे शेयर करूंगी, वो बारह महीने फ्लावरिंग करने वाले प्लांट हुए, परमानेंट प्लांट हैं। तो इसके फ्लावर देखिए, और इसका सीड ये है। सीड पॉट ऐसे ही होते हैं, जैसे अपराजिता में फलियां बनती हैं वैसे ही इसमें भी फलियां बनती हैं, और इसके जो बीज से प्लांट उग जाते हैं। तो मैंने सीड डाला हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगी भी। ये देखिए, एक सीड यहाँ पर मैंने डाला था तो ये ग्रो हो गया है। अब देखते हैं ये थोड़ा बड़ा होता है कि नहीं, बड़ा प्लांट बनता है कि नहीं। और यहाँ पर दो सीड उगे हुए हैं, देख रहे हैं फ्रेंड्स ये। तो ये भी बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला प्लांट होता है, कंटिन्यू इसमें फ्लावरिंग चलती है। और फोर्थ नंबर पर जो मेरा प्लांट है फेवरेट, वो बेगम बहार है। ये थोड़ा सा सेंसिटिव प्लांट है, इसको केयर करना पड़ता है, बचाना पड़ता है, नहीं तो ये समर के सीज़न में ख़राब हो जाता है। तो इसको शेड एरिया में रखना पड़ता है जब तेज़ गर्मी आती है उस समय। और देखिए ओवर वाटरिंग से भी ये ख़राब हो जाता है, थोड़ा सा इसको केयर चाहिए। लेकिन इसके फ्लावर भी ज़बरदस्त होते हैं, पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं इस तरह से, और देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये भी बहुत सुंदर प्लांट होता है।
इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। और कटिंग से लग जाता है ये, या फिर नर्सरी से आप ले सकते हैं इसके प्लांट। सौ, एक सौ बीस के रेंज में इसके प्लांट नर्सरी से मिल जाते हैं। बहुत खूबसूरत फूल देने वाला प्लांट बेगम बहार, टीबू चाइना भी बोलते हैं इसे। और देखिए इसके बर्ड्स देखिए बहुत सुंदर, इसके पत्ते भी खूबसूरत होते हैं देखने में इस तरह से। और नेक्स्ट जो मेरा फेवरेट प्लांट है पाँचवें नंबर पर, वो फर्स्ट लव का प्लांट है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो फर्स्ट लव का वीडियो भी है मेरे चैनल पर, उसकी केयर टिप्स के बारे में। देखिए इसके फ्लावर स्पेंड हो गए हैं और ये दो तीन महीने में कंटिन्यू फ्लावरिंग करता है। दो तीन महीने के गैप में ये कंटिन्यू फ्लावरिंग चलती है इसमें भी। और ये इसमें दो तीन कलर मिलेंगे आपको। एक तो येलो है ये, ये मेरे पास जो है वो येलो कलर का है। इसमें रेड भी आता है, इसमें पिंक भी आता है। तो सबसे खूबसूरत जो दिखता है वो येलो कलर ही लगता है ये वाला। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर लगाएं। जब आपका प्लांट मेच्योर हो गया, हो जाए तभी इसकी कटिंग ग्रो होती है। ये मेरा तो अभी एक साल भी नहीं हुआ है इस प्लांट को। तो आज मैंने अपने पांच फेवरेट प्लांट आपसे शेयर किए हैं और आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन से प्लांट आपके फेवरेट प्लांट हैं और इन पांचों में कोई प्लांट है जो आपको पसंद है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.